जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools। दोस्तों आज के इस अध्याय में हम आपको बना बताने वाले हैं भगवान राम से जुड़े बहुत सारे तथ्यों के बारे में और साथ ही दोस्तों राम मंदिर के इतिहास के बारे में भी यहाँ पर हम नजर डालेंगे। और अभी जो राम मंदिर बनकर भव्य राम मंदिर लगभग तैयार हो चुका है और उसका निर्माण अभी चल भी रहा है, इसमें प्राण प्रतिष्ठा आखिर होने ही वाली है, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों 22 जनवरी को भगवान ramlala की pran pratishtha होगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरे विधि विधान के साथ ramlala की pran pratishtha करेंगे। इस कार्यक्रम में करीब 4000 साधु और 2500 विशिष्ट व्यक्तियों के पहुंचने की संभावना जताई जा रही है। दोस्तों जिस दिन का इंतजार करोड़ों देशवासियों को था वह अब बेहद नजदीक आ गया है। अयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिर में भगवान ramlala की pran pratishtha होने जा रही है। अब दोस्तों यहाँ पर यह भी जान लेना जरूरी है कि राम मंदिर का इतिहास बहुत पुराना है, इससे करोड़ों हिंदुओं की आस्था जुड़ी हुई है। श्री राम मंदिर उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिले में सरयू नदी के तट पर स्थित है, जहां पहले इसी स्थान पर भगवान श्री राम का राजमहल हुआ करता था, जिसे आज श्री राम जन्मभूमि के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले राम मंदिर का इतिहास और इससे संबंधित विवाद को जानने की कोशिश करेंगे। ग्रंथों और धार्मिक साक्ष्यों के अनुसार लगभग 100 ईसा पूर्व में सम्राट विक्रमादित्य ने इस महल पर एक भव्य मंदिर बनवाया था। उसके बाद 15वीं सदी में मुगलों ने इस मंदिर को जीर्ण शीर्ण कर दिया। इसके बाद पर यहाँ पर एक मस्जिद का निर्माण किया गया जिसका नाम बाबरी मस्जिद रखा गया। लेकिन भारत की स्वतंत्रता 1947 के बाद एक बार फिर से ये विवाद शुरू हुआ और इस स्थल को हिंदुओं ने एक बार फिर से अपने स्थान को लेने के लिए आंदोलन की शुरुआत की। अंततः 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे में कार सेवकों ने मंदिर को ढाकर मंदिर के पुनर्निर्माण की बात की। इसके बाद यह विवाद कोर्ट पहुंचा जो कि 17 वर्षों तक चला। इसके बाद 2019 में वैज्ञानिक प्रामाणिक, प्रामाणिकता होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने हिंदुओं के पक्ष में फैसला सुनाया, इसलिए इस जगह पर फिर से श्री राम मंदिर का निर्माण हुआ। राम मंदिर का महत्व क्या है इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। राम जन्मभूमि होने के कारण इस मंदिर का महत्व बहुत ज्यादा है। यहाँ श्री राम को ramlala के रूप में विराजमान किया गया है। यह मंदिर हिंदुओं की आस्था और अखंडता का प्रतीक है। अयोध्या में राम मंदिर होने के साक्ष्य मिले थे, जिनकी वैज्ञानिक प्रामाणिकता होने पर इस मंदिर के अस्तित्व और आस्था को और मजबूती मिली। इसीलिए कई सालों के संघर्ष के बाद आज राम जन्मभूमि को संपूर्ण अधिकार राम मंदिर को प्राप्त हुआ। राम मंदिर की वास्तुकला के बारे में अगर बात करें तो अयोध्या का राम मंदिर नागर मंदिर शैली में बनवाया गया था। अतः पुरानी शैली को ध्यान में रखते हुए पुनः राम मंदिर का निर्माण मंदिर वास्तुकला नागर शैली में कराया जा रहा है। मंदिर के आधार से लेकर सर्वोच्च अंश तक मंदिर का चतुष्कोण होना नागर शैली के मंदिरों की पहचान है। यह राम मंदिर 235 फीट चौड़ा, 360 फीट लंबा और 161 फीट ऊंचा होगा। राम मंदिर बहुत सारे लोग पहुंच रहे हैं। इसमें वायु मार्ग से, रेल मार्ग से और सड़क मार्ग से भी पहुंचा जा सकता है। अब जिन भगवान श्री राम के लिए ये मंदिर बनाया जा रहा है, उन भगवान श्री राम के जन्म के बारे में भी थोड़ी बात कर लेते हैं। भगवान श्री राम का जन्म कैसे हुआ, और इनके जन्म के समय पर क्या हुआ था, ये जान लेना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री राम एक अवतारी पुरुष थे। उन्हें भगवान विष्णु का सातवां अवतार है। श्री राम को धरती पर मर्यादा का संदेश देने के लिए भेजा गया था, इसलिए उन्हें मर्यादा पुरुषोत्तम के नाम से जाना जाता है। भले ही श्री राम अवतारी पुरुष थे, लेकिन उन्होंने सांसारिक प्रक्रिया के तहत अपनी मां की कोख से जन्म लिया था। श्री राम अयोध्या के राजा दशरथ और महारानी कौशल्या के पुत्र थे। दरअसल राजा दशरथ को कोई पुत्र नहीं हो रहा था। उन्होंने पुत्र प्राप्ति के लिए यज्ञ करने का फैसला लिया था। महाराजा दशरथ ने कई महान ऋषियों, तपस्वियों और विद्वानों को यज्ञ का आमंत्रण भेजा। फिर गुरु वशिष्ठ और श्रृंग ऋषि के नेतृत्व में यज्ञ शुरू हुआ। यज्ञ में देश भर से कई महान तपस्वी पधारे। वैदिक मंत्रोच्चार से ये महान यज्ञ संपन्न हुआ। समापन के बाद राजा दशरथ ने सभी तपस्वियों और ब्राह्मणों को भरपूर दान देकर विदा किया। राजा दशरथ ने यज्ञ का प्रसाद अपनी तीनों महारानियों, महारानी कौशल्या, महारानी सुमित्रा और महारानी कैकेयी को दिया। प्रसाद के फलस्वरूप रानी कौशल्या के पुत्र हुए भगवान श्री राम। इस तरह चैत्र शुक्ल नवमी को महाराजा श्री राम जन्मे। कहते हैं कि भगवान श्री राम का जब अवतार हुआ, शिशु का वर्ण नीला था, चेहरे पर तेज और अत्यंत आकर्षक था। जिस भी व्यक्ति ने उस शिशु को देखा वो मोहित हो गया था। भगवान श्री राम के तीन भाई थे, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। तीनों ही भाई भगवान श्री राम से बहुत प्यार करते थे। भगवान श्री राम मर्यादा पुरुष थे, मर्यादा पुरुषोत्तम के नाम से उन्हें जाना जाता था। श्री राम के जन्म के बाद देवताओं ने आसमान से पुष्प वर्षा की थी, अप्सराओं ने नृत्य किया, चारों ओर उल्लास था। समय बीतने के साथ साथ राम अपने तीनों भाइयों से ज्यादा गुणवान होते गए, सबसे बड़े थे, वो सभी विषयों में पारंगत हो गए, इसलिए तीनों भाइयों को भी उनको बहुत मानते थे। उस समय पर जो धरती पर पाप था उसका काफी सर्वनाश उस समय पर भगवान श्री राम ने किया था। उस समय पर सबसे ज्यादा पापी आदमी जो माना जाता था वो रावण माना जाता था, बड़ा राक्षस था, उसने पूरी दुनिया को अपने वश में कर रखा था। तो भगवान श्री राम ने जो कहानी रची उससे उन्होंने उस समय पर जो सबसे बड़ा राक्षस था रावण, उसका भी वध किया और उसके भी प्रमाण आज श्रीलंका में मिलते हैं कि कहाँ पर किस समय पर क्या हुआ था। और उसी समय पर भगवान हनुमान जी भी थे, जो आज भी कई बार प्रमाण मिलते हैं कि वो इस दुनिया में सुरक्षित हैं। हो सकता है वो इस राम मंदिर में जब pran pratishthan हो रही है वहां पर भी आ, आ, उन लोगों का सौभाग्य है जो इस समय पर उस मंदिर में यज्ञ कर रहे हैं, वहां पर भी उनकी अनुपस्थिति देखने को इनविजिबल रूप से मिल सकती है। तो दोस्तों ये अभी भगवान श्री राम की पूरी कहानी थी। आपको कैसी लगी ये पूरी भगवान श्री राम की कहानी और आपका इसके बारे में क्या विचार है, इस वीडियो के कमेंट्स में जरूर बताएं।